हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज मैं बताने वाला हूं class accounting principles, concepts and convention. आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बिल्कुल बेसिक से बताऊंगा कि accounting concepts क्या हैं, Accounting Principles क्या हैं और आपको किस तरीके से इनका यूज करना है। और लास्ट में हम पढ़ेंगे क्लास Conventions को, यानी कि अकाउंटिंग की जो Conventions है, परंपरा है, वो यूज करेंगे। कॉन्सेप्ट्स और कन्वेंशन का डिफरेंस क्या है, थोड़ा बहुत इसके बारे में बात करेंगे और सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स को और Conventions को आज हम पढ़ने जा रहे हैं। तो वीडियो पूरा एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक करके वीडियो को सारे दोस्तों में शेयर कर देना। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए क्लास चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना, ताकि पूरा का पूरा सिलेबस हम आराम से अच्छे से जल्दी से खत्म कर सकें। तो आज की टॉपिक जो है वो कंप्लीटली थियरी है, कंप्लीटली अंडरस्टैंडिंग बेस्ड है, तो आप सब बहुत अच्छे से समझना कि ये चीजें होती क्या हैं। देखो, सबसे पहले क्या है कि अकाउंटिंग को करने से पहले आपको कुछ अजम्पशंस लेने पड़ेंगे, कुछ प्रिंसिपल्स हैं, कुछ सिद्धांत है जिनको आपने फॉलो करना पड़ेगा। उन प्रिंसिपल्स को फॉलो करना क्यों जरूरी है? ताकि कॉमन चीजें रहें। जितने भी क्लास फर्म्स है वो सारे के सारे अकाउंटिंग करते वक्त उन प्रिंसिपल्स को, उन सिद्धांत को, उन क्लास कॉन्सेप्ट को फॉलो करते हैं और वो करना बहुत जरूरी है। अगर आप फॉलो नहीं करोगे क्लास तो अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट तो लीगली आपको फॉलो करना पड़ेगा और Conventions तो क्लास आपकी मर्जी है, बट हर कोई फॉलो करता है। एक ट्रेंड, एक फैशन बन जाता है कि हाँ मैं इस चीज को फॉलो करना है, और वो करोगे तभी आपकी अकाउंटिंग सही मानी जाएगी और सही से लोग आपकी कंपनी के ऊपर भरोसा करेंगे और आपको पैसे देंगे ताकि आप कंपनी को ग्रो कर सको। तो सबसे पहले बात करते हैं क्लास accounting concepts की। तो अकाउंटिंग करने से पहले कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जिनका आपने ध्यान रखना पड़ेगा, जिसको बोलते हैं क्लास अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट। तो अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट क्या-क्या है जरा हम बात कर लेते हैं उनकी। कॉन्सेप्ट कहो क्लास या अजम्पशन कहो, एक ही बात है। तो अकाउंटिंग जब भी हम स्टार्ट करेंगे तो हमें क्लास पता होना चाहिए क्या क्या अजम्पशन लेने पड़ेंगे। तो देखो, कई बार यार इंटरव्यू तक में भी आपको ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी तो बहुत बेसिक लेवल है आपका, आगे तक भी ये क्वेश्चन आपको पूछा जाता है। यार आप अगर अकाउंटिंग की बात करें ना तो यार आपको ये जरूर पता होना चाहिए as per the accounting standard one. Sir accounting standard क्या होता है इसकी बात हम बाद में करेंगे, बस आप इतना ध्यान रखो अब फिलहाल कि हर एक अलग-अलग अलग-अलग जो है क्लास मान लो कंपनी है, सब अपनी तरीके से अगर अकाउंटिंग करेंगे तो जो यूजर है, यूजर ऑफ अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन बता चुका हूं ना आपको, इंटरनल यूजर और एक्सटर्नल यूजर, उन लोगों को समझ ही नहीं आएगा यार अकाउंटिंग। वो रिलायंस का पढ़ रहे हैं यार, पता नहीं उन्होंने कैसे बना रखा है, टाटा का पढ़ रहे हैं, पता नहीं उन्होंने कैसे बना रखा है, क्लास इंफोसिस का पढ़ रहे हैं, पता नहीं उन्होंने कैसे बना रखा है। हर एक कंपनी अलग-अलग है, लेकिन हर एक का जो अकाउंटिंग करने का तरीका है वो सेम होना चाहिए। इसीलिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बना रखे हैं, एएस बना रखे हैं, वन टू थ्री फोर नंबरिंग ऐसी आगे तक जाती है। तो ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, ये रूल रेगुलेशन बताता है कि भैया आपको इन इन तरीके से काम को करना पड़ेगा ताकि हर किसी की जो बैलेंस शीट है वो यूनिफॉर्मिटी तरीके से बने, एक जैसे तरीके से बने, ताकि जो यूजर्स है वो पढ़कर, अल्टीमेटली हम क्यों करते हैं अकाउंटिंग, ताकि यूजर्स को इंफॉर्मेशन दे सके, तो यूजर्स अच्छे से पढ़ेगा, समझेगा, तभी तो क्लास यूजर काम कर पाएगा अच्छे से। तो उसको समझेगा कैसे वो, जब आप उसको एक ही तरीके से समझाओगे। तो हर कंपनी के लिए इसको फॉलो करना जरूरी है। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन कहता है There are three basic fundamental assumption. कोई भी क्लास अजम्पशन पूछा जाए चाहे ना पूछा जाए, बट आपको यार ये जरूर पूछा जा सकता है कि तीन बेसिक फंडामेंटल अजम्पशन कौन से हैं। फंडामेंटल मतलब बेसिक अजम्पशन। तो आप क्लास शॉर्ट में बताता हूं, जैसे बैग पढ़ते हो ना, बी ए जी बैग, तो उसी तरीके से आप पढ़ लेना इसको अच्छे से शॉर्ट में याद करने के लिए, सी ए जी कैग, ठीक है, सी ए जी कैग। सी से क्या होता है? कंसिस्टेंसी। अब ये वर्ड तो आपको पता होगा, कई सारे बच्चों को पता है, तो प्लीज कमेंट में लिखो कंसिस्टेंसी। ए से अक्रूअल और जी से गोइंग कंसर्न। कंसिस्टेंसी, एक्रूअल और गोइंग कंसर्न, ध्यान रखना। सी से कंसिस्टेंसी, ए से अक्रूअल और जी से गोइंग कंसर्न। ये तीन के तीन क्या है? बेसिक फंडामेंटल अजम्पशन है। तो सर जरा इन्हें समझाइए क्या होता है कंसिस्टेंसी, क्या होता है एक्रूअल, क्या होता है गोइंग कंसर्न। बिल्कुल डिटेल में करेंगे। वीडियो को लाइक कर दो क्लास, और ये चैनल क्लास आप लोगों के लिए तो प्लीज सब्सक्राइब करके इसे बेल आइकन जरूर दबा दो। अपने क्लासमेट्स पे, अपने दोस्तों को प्लीज शेयर करो, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत अच्छा आपको अंडरस्टैंडिंग मिलेगा यहाँ पे, ठीक है। चलो तो सबसे पहले बात करते हैं गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। गोइंग चलता रहे, चलता रहे, चलता रहे। कंसर्न का मतलब यहाँ पे है कोई भी बिजनेस, चाहे वो सोल प्रोप्राइटरशिप हो जहां अकेला ओनर है, पार्टनरशिप है जहां कई सारे ओनर है, एनपीओ है, एनजीओ है, या कोई प्राइवेट कंपनी हो, चाहे कोई पब्लिक कंपनी हो, तो यहाँ पे कंसर्न आ गया क्लास वो बिजनेस। तो गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि एक बार आपने अपने बिजनेस को स्टार्ट कर दिया तो उसे बंद करने के बारे में मत सोचना, स्पेशली तब तक उसे बंद करने के बारे में मत सोचना जब तक कि कोई क्लियर एविडेंस ना मिल जाए, पुख्ता सबूत ना मिल जाए कि यार हमें तो बिजनेस को बंद करना ही है, तब तक आप उसे बंद करने के बारे में नहीं सोचोगे। इसीलिए कई बार जब कंपनीज को नुकसान होता है शुरू में तो वो बंद करके भाग नहीं जाती हैं, वेट करते हैं यार कोई बात नहीं, आज नुकसान हुआ है, कल प्रॉफिट होगा, आगे प्रॉफिट होगा, आपने बंद करके नहीं चलना है। इसीलिए एक वर्ड का नाम अगर आपने सुना हो कभी, प्रीपेड इंश्योरेंस, एक वर्ड आपने सुना होगा प्रीपेड इंश्योरेंस या कोई भी प्रीपेड एक्सपेंस, ठीक है। अच्छा, हम लोग अगले साल के लिए आज खर्चा क्यों कर रहे हैं? क्यों हम लोग अगले साल के लिए आज खर्चा कर देते हैं? क्योंकि हमें भरोसा है कि अगले साल भी हमारा बिजनेस चलता रहेगा। समझ रहे हो बात को? तो ये होता है गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट। ये बेसिक फंडामेंटल अजम्पशन में पहला अजम्पशन है गोइंग कंसर्न, यानी आपका बिजनेस चलता रहेगा, कभी भी उसे आ, मत सोचना कि ये बंद हो जाएगा कल को। अच्छा, अगर ऐसा हो गया कि सरकार ने अनाउंस कर दिया कि प्लास्टिक के पॉलिथीन बैग को बंद करना है, ऐसी कंपनीज को बंद करना है, और हम प्लास्टिक के पॉलिथीन बैग बनाते हैं, पेट्रोल की गाड़ियां बंद हो रही है, हम पेट्रोल गाड़ी बनाते हैं, स्विच स्विच नहीं कर रहे हम लोग इलेक्ट्रिक कार में, हम पेट्रोल के ही बनाते हैं बस। तो ऑब्वियसली हमें अपना बिजनेस आगे बंद दिख रहा है कि यार कल को हमारा बिजनेस बंद हो जाएगा। पटाखे बैन हो गए, क्रैकर्स बैन हो गए, अब हम क्रैकर बनाते हैं, तो हमारी मजबूरी है कि हमें कल को अपना बिजनेस क्या करना पड़ेगा, बंद करना पड़ेगा, शट डाउन करना पड़ेगा। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट कहता है कि आपका बिजनेस जो है वो क्लास अनफॉर्चुनेट पीरियड तक, आगे तक, लाइफ टाइम तक हमेशा चलता जाएगा, कभी भी आप उसे बंद करने के बारे में नहीं सोचोगे जब तक कि कोई क्लियर एविडेंस ना मिल जाए। तो पहला कॉन्सेप्ट, पहला फंडामेंटल अजम्पशन आप सबको लर्न हो गया हो गया तो प्लीज लाइक बटन को हिट करना, एंड तक सारा समझ आ जाएगा, don't worry. Second is consistency, निरंतर। आपको तो पता ही है क्लास कि वो हम पढ़ते हैं ना क्लास, जो दोहा वगैरह पढ़ते हैं कि नलके से पानी गिरते गिरते जो है वो क्लास नीचे सीमेंट में भी छेद हो जाता है। रस्सी जब क्लास खींची जाती है कुएं से तो आपको पता है क्लास उस रस्सी से निशान पड़ जाते हैं क्लास कुएं के सीमेंट का जो रहता है बना हुआ उस पर भी निशान पड़ जाता है। तो कहने का मतलब क्या है यार, कंटिन्यूअसली कोशिश करते चले जाओगे लाइफ में सक्सेस जरूर मिलेगा। यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा मीनिंग डिफरेंट है, यहाँ कहते हैं कि जो भी रूल रेगुलेशन, जो भी कॉन्सेप्ट्स, जो भी अजम्पशन आपने इस साल अकाउंटिंग को करते वक्त लगाया है वही आप अगले साल भी, उसके अगले साल भी और उस उसके अगले साल भी लगाओगे। कंसिस्टेंसी, ये नहीं कि इस साल आपने किसी और तरीके से कर लिया, अगले साल किसी और तरीके से कर लिया, उसके अगले साल किसी और तरीके से कर लिया, आप इस तरीके से काम नहीं करो। जो रूल रेगुलेशन आपने इस साल अकाउंटिंग करते वक्त लगाया है वही रूल रेगुलेशन आप आगे आने वाले टाइम में भी लगाओगे, ताकि जो पढ़ने वाला बंदा है वो सारी चीजों को अच्छे समझ सके, पढ़ सके और क्लास उसको उसका जो प्रॉपर मीनिंग है वो वो निकाल सके। That is called consistency. मान लो क्लास एक डेप्रिसिएशन है, डेप्रिसिएशन लगाने के दो मेथड होते हैं, स्ट्रेट लाइन मेथड और रिटर्न डाउन वैल्यू मेथड। तो अगर आप इस साल straight line straight line method लगा रहे हो तो आप अगले साल भी स्ट्रेट लाइन मेथड ही लगाओगे। डेप्रिसिएशन भी पढ़ाऊंगा आपको, तब डिटेल बताऊंगा। तो मतलब जो मेथड, जो रूल रेगुलेशन आपने इस साल लगाया है वही मेथड, वही रूल रेगुलेशन आपने अगले साल, उसके अगले साल, उसके अगले साल लगाना है। That is called consistency. Next आता है एक्रूअल कॉन्सेप्ट। सुनना मेरी बात को कि एक्रूअल कॉन्सेप्ट क्या है। देखो ये आपका एक अकाउंटिंग पीरियड है, यहां से लेकर यहां तक आप अकाउंटिंग करते हो। अकाउंटिंग आपको पता है कि पीरियड दो होते हैं, ईयर दो होते हैं क्लास अकाउंटिंग करने के लिए, कैलेंडर ईयर और फाइनेंशियल ईयर। कैलेंडर ईयर वो है जो एक जनवरी से शुरू होकर कैलेंडर की तरह इकतीस दिसंबर खत्म हो जाता है, जबकि फाइनेंशियल ईयर वो ईयर है जो एक अप्रैल से शुरू होकर इकतीस मार्च तक चलता है। दोनों में ही जो टाइम पीरियड है, गैप है, वो बारह महीने का है। तो मान लो क्लास एक्रूअल क्या कहता है कि आपने इस साल अपनी बिल्डिंग का पेंट कराया, व्हाइट वॉश कराया, पेंट कराया, लेकिन आपने उसके पेंटिंग का जो खर्चा है वो अभी नहीं दिया, पर कराया तो आपने इस साल ही ना, तो इसे आप इसी साल का खर्चा मानोगे, भले ही इसका पैसा आप इसे अगले साल दो या आपने इसका पैसा एक साल पहले दे दिया होगा। तो मेरे कहने का क्लास सिर्फ इतना ही मीनिंग है, इतना ही सेंस है कि जो भी खर्चा या कमाई वो जिस पीरियड में होता है आपको उसी पीरियड में रिकॉर्ड करना है, भले ही पैसा आया हो या पैसा गया हो या ना गया हो, उससे हमें लेना देनी है। हमें पैसे से मतलब नहीं है, हमें देखना है कि ये खर्चा इस, इस साल का है, इस साल एम्प्लॉय से काम कराया है, इस साल की सैलरी को खर्चा मान लो, भले उसका पैसा आप एक साल पहले दे चुके थे या एक साल बाद दोगे। अच्छा, इस साल मैंने सेल कर दिया, कस्टमर बोल रहा है मुझे अगले साल पैसे देगा, तो भैया मैं इसी साल की इनकम मानूंगा उसको, इसी साल की सेल मानूंगा उसको, अगले साल की सेल नहीं मानूंगा। मतलब जिस पीरियड में जो काम हो रहा है आपको उसे उसी पीरियड में रिकॉर्ड करना है, भले ही पैसा आया हो या गया हो, पैसे का मूवमेंट से आपको कोई लेना देना नहीं है। That is called accrual concept.
आई होप आपका एक्रुअल कॉन्सेप्ट वाला कॉन्सेप्ट जो है वो अच्छे से क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे, नेक्स्ट चेक करो एक्रुअल के बाद। उसके बाद है क्लास नेक्स्ट यहाँ पे बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। एक्रुअल के बाद जो अगला कॉन्सेप्ट है वो है बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, ठीक है। चेक करो क्या होता है बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। एक बार आपने ध्यान रखना है कि जो ओनर है, जो ओनर है और जो ओनर का बिजनेस है, ध्यान समझना, ओनर और ओनर का बिजनेस दोनों बेटा अलग-अलग होते हैं, ध्यान रखना। ओनर अलग है और ओनर का बिजनेस अलग है। मैं अलग हूं और मेरा बिजनेस जो है वो अलग है। Owner is separate from its business. इसीलिए आप कभी याद हो आपको तो जो कैपिटल है वो लायबिलिटी है। बच्चे बोलते हैं सर कैपिटल लायबिलिटी कैसे हो गया? बेटा कैपिटल ओनर ने लगाया है बिजनेस में, मतलब ओनर ने बिजनेस को उधार दिया है, ओनर ने बिजनेस को उधार दिया है, तो ये पैसा बिजनेस के लिए क्या है? लायबिलिटी। सर मैं ही तो मालिक हूं और मेरा ही बिजनेस है, कोई बात नहीं, लेकिन अजम्पशन लेने के लिए क्या मानोगे आप? ओनर को उसके बिजनेस से क्या मानते हो आप? सेपरेट मानते हो, सेपरेट एंटिटी या क्लास बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। क्या ओनर जो है वो हमेशा डिफरेंट होगा किससे? बिजनेस से। एग्जाम्पल, मेरी राशन की दुकान है और मैं, मेरा मन कर रहा है, मुझे भूख लगी, मैंने चिप्स निकाला और खाने लगा, तो भैया मुझे अपनी जेब से अपने गल्ले में, जो बिजनेस का गल्ला है उसके अंदर पैसा डालना पड़ेगा, क्योंकि मैं अलग हूं, मेरा बिजनेस अलग है। सर ऐसा क्यों करेंगे, हमारे तो बिजनेस है, हम अगर ना माने अल्टीमेटली प्रॉफिट हमें मिलने वाला है। बेटा अगर आप ऐसा नहीं करोगे ना, आप साल के एंड में ये कैलकुलेट नहीं कर पाओगे कि एक्चुअल में आपके बिजनेस ने कमाया कितना है। कुछ भी पैसा घर निकाल ले जा रहे हो, राशन घर निकाल के ले जा रहे हो, दोस्तों को आप चीज खिला रहे हो, कभी भी पैसे निकाल के आइसक्रीम खा लिया, कभी दोस्तों के साथ पार्टी कर ली, तो पता कैसे चलेगा कि आपके बिजनेस ने कितना कमाया है? तो बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट कहता है कि आप अलग हो, आपका बिजनेस अलग है। अगर आप बिजनेस में पैसा लगाते हो तो ये चीज बिजनेस के लिए लायबिलिटी बन जाती है। तभी आपने नोटिस किया होगा कैपिटल हमेशा बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड रहती है, इसे बोलते हैं इंटरनल लायबिलिटी। ये पैसा मालिक की लायबिलिटी है, तो इसीलिए ओनर अलग है और ओनर का बिजनेस जो है वो बिल्कुल डिफरेंट है, उससे अलग है। तो ये तीन चीज आपने क्लास, आपने ये तीन चीज तो ध्यान रख ही ली थी, ये तीन पॉइंट तो बता दिया था क्लास मैंने आपको, कौन कौन से थे बताओ। सबसे पहला क्या था? गोइंग कंसर्न। दूसरा क्या है क्लास? कंसिस्टेंसी। और तीसरा क्या है? एक्रुअल। ये चीज ध्यान रखना, कैग। बोलो एक बार फटाफट कमेंट में सारे के सारे बच्चे तीन के तीन पॉइंट लिख के दिखाओ, फटाफट कमेंट में लिख के दिखाओ। कंसिस्टेंसी, एक्रुअल और गोइंग कंसर्न, CAG, consistency, accrual और गोइंग कंसर्न, ये तीन तो आपको याद हो गया। अच्छा अलग क्या था क्लास? बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट बता दिया मैंने आपको कि जो बिजनेस है वो अलग है उसके क्लास ओनर से, business is separate from its owner. Next है मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट या क्लास मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट, और जो सिक्स्थ है वो है क्लास अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट। अब मेरी बात समझना, मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट कहता है आप उन्हीं सारी चीजों को बुक्स में रिकॉर्ड कर सकते हो जिनकी कोई मनी वैल्यू है। लाइक like आप क्या कर सकते हो, दो कार प्लस एक ट्रक ऐड कर सकते हो? बिल्कुल नहीं कर सकते। सर दो कार प्लस एक ट्रक ऐड करेंगे तो क्या आएगा? नहीं कर सकते। लेकिन अगर इनकी वैल्यू मनी में मेजर कर दोगे तो आप ऐड कर सकते हो। दो कार मान लो बीस लाख, ट्रक मान लो तीस लाख, तो टोटल कितना आ गया? पचास लाख। तो मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट कहता है कि आप अकाउंट्स में उन्हीं चीजों को रिकॉर्ड करोगे जिनकी कोई मनी वैल्यू है, यानी जिन चीजों को पैसों में रिकॉर्ड किया जाता है, पैसों में मेजर किया जाता है, हम उन चीजों को रिकॉर्ड कर सकते हैं, उनके अलावा हम किसी चीज को रिकॉर्ड नहीं कर सकते। जैसे अगर हमारे अच्छे एम्प्लॉयज हैं, हमारे ईमानदार एम्प्लॉयज जो ईमानदारी ईमानदार दिखा ईमानदार हैं, अच्छे से काम करते हैं, क्या आप उनकी ईमानदारी को रिकॉर्ड कर सकते हो? आपका मैनेजमेंट अच्छा है, आपका मैनेजमेंट ऑनेस्ट है, एम्प्लॉय टाइम पे आते हैं, कंपनी के सपोर्ट करते हैं, रिसोर्स को वेस्ट नहीं करते, क्या आप ऐसी चीजों को रिकॉर्ड कर सकते हो? नहीं कर सकते। तो मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट कहता है जिन चीजों की वैल्यू मनी में मेजर की जा सकती है हम सिर्फ उनको ही रिकॉर्ड करेंगे, उनके अलावा किसी को रिकॉर्ड नहीं कर सकते। सिक्स जो है वो है accounting period concept. Accounting period concept ध्यान समझना, मैंने आपसे कहा आपका बिजनेस एक बार चालू हो गया, अगर आपका बिजनेस एक बार शुरू हो गया तो ये जीवन भर तक चलता रहेगा। गोइंग कंसर्न में बताया ना, आपका बिजनेस एक बार स्टार्ट हो गया तो वो जीवन भर चलता रहेगा, आपको उसे बंद करने के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है। लेकिन आप अकाउंटिंग थोड़ी साल के एंड में करोगे, बिल्कुल लाइफ के एंड में, अकाउंटिंग तो आप बीच बीच में करते रहोगे ना, तो यानी कि आप पूरी की पूरी लाइफ को छोटे छोटे पार्ट में बांट दोगे। और जैसे बच्चा जब नर्सरी में एडमिशन लेता है कहीं, तो बोर्ड एग्जामिनेशन सीधे दसवीं में होता है, तो क्या नर्सरी से लेकर दसवीं तक उसका कोई पेपर नहीं होगा? उसकी परफॉर्मेंस को कैसे इवेल्युएट किया जाएगा, वो आगे कैसे बढ़ेगा, समझ रहे हो बात को? तो इस सिचुएशन में क्या करते हैं, हम पूरे की पूरी लाइफ को छोटे छोटे पार्ट में बांट देते हैं और हर एक पीरियड को हम लोग बोलते हैं अकाउंटिंग पीरियड। और इस ईयर में हम कैलकुलेट करते हैं कि भाई बिजनेस ने कितना कमाया, कितना नुकसान हुआ, उसकी परफॉर्मेंस को इस पर्टिकुलर पीरियड में जज करते हैं। मतलब पूरी की पूरी लाइफ ऑफ अ फर्म को, लाइफ ऑफ ए कंसर्न या बिजनेस को छोटे छोटे पार्ट में बांट देते हैं, हर एक पार्ट को एक पीरियड बोलते हैं और इस पीरियड के अंदर हम प्रॉफिट लॉस कैलकुलेट करेंगे, आ, पूरा का पूरा उसका इवैल्यूएशन करेंगे, फर्म ने कितना कमाया, ताकि अगले साल हम कंपेयर कर सकें पिछले साल से और उसके अगले साल हम उसके पिछले साल से कंपेयर कर सकें। अगर पेपर ही नहीं होगा तो आप कंपेयर कैसे करोगे? सिमिलरली अगर आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं बनाओगे, आप बिजनेस को एनालाइज नहीं करोगे, इस साल के अंदर का साल के अंदर आपका परफॉर्मेंस कैसा है, तो आप आगे कैसे बढ़ोगे। तो इसे बोलते हैं क्लास अकाउंटिंग पीरियड प्रिंसिपल या अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट, जहां पे हम क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर पीरियड पे बिजनेस के डाटा को एनालाइज करते हैं, ठीक है, यानी कि उसका पूरा का पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हैं। नेक्स्ट, कॉस्ट कॉन्सेप्ट। ये आप कह सकते हो अकाउंटिंग की लिमिटेशन भी है, मैं अकाउंटिंग की लिमिटेशन में आपको बता चुका हूं। कॉस्ट कॉन्सेप्ट क्या होता है, ये कहते हैं कि आप हर चीजों की वैल्यू जो है ना बुक्स में कॉस्ट पे दिखाओ। यानी कि अगर आपने बिल्डिंग 50 लाख की खरीदी, आज की कीमत 2 करोड़ है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं, आप 50 लाख की ही दिखाओ। हर चीज की वैल्यू आप किस में दिखाते हो, कॉस्ट में, यानी उसकी जो लागत है, जितना तुमको पड़ा है, जितना तुम्हारी जेब से पैसा लगा है, हम उसकी वैल्यू को बुक्स में दिखाते हैं। That is called cost concept.
ड्यूअल एस्पेक्ट आप सबको तो पता ही होगा क्लास, डुअल का मतलब क्या है, टू इफेक्ट। ये कहता है कि हर चीज का डबल एस्पेक्ट होगा, एक चीज डेबिट होगा तो दूसरा क्रेडिट होगा। आप सेल करते हो तो सेल्स क्रेडिट होता है, ठीक है, और कैश क्या होता है, डेबिट, मतलब पैसा आएगा और सामान भी जाएगा। खरीद रहे हो तो सामान जो है वो आएगा, पैसा जाएगा। बेचोगे पैसा आएगा, सामान जाएगा। रेंट दे रहे हो तो आपका खर्चा जो है वो हो गया, तो प्रॉफिट कम हो जाएगा और पैसा चला जाएगा। ड्यूअल एस्पेक्ट कहता है अकाउंटिंग में, हम देखेंगे भी अकाउंटिंग इक्वेशन में भी आगे पढ़ेंगे, हर ट्रांजेक्शन का दो इंपैक्ट होता है, एक डेबिट होगा और एक क्रेडिट होगा। और आप भी देखना डेबिट क्रेडिट हमेशा मैच होता है, वो कभी अलग नहीं हो सकता। That is called dual aspect concept. Next, revenue recognition concept. कब रेवेन्यू को बुक करोगे? मैं सिंपल सी बात बता रहा हूं, भूलना मत मेरी बात, सिंपल सी। यह है आपका करंट ईयर, यह है आपका नेक्स्ट ईयर, ठीक है, और यह है आपका पिछला साल यानी कि प्रीवियस ईयर। ध्यान समझना, ये पिछला साल है, ये ये वाला ईयर है, करंट ईयर है, ठीक है, और ये आपका है नेक्स्ट ईयर। आपने एक बात है, जिस डेट को सेल हुई है उसी दिन रेवेन्यू को बुक कर दो। सिंपल सी बात, कहानी खत्म पूरी। जिस डेट को सेल हुई है उस दिन रेवेन्यू बुक करेंगे। पैसा कब मिला है मुझे उससे लेना देना नहीं है। पैसा क्या पता पहले मिल चुका हो, क्या पता अभी मिले, क्या पता अगले साल मिले, अगले दो साल बाद मिले, पिछले, पिछले दो साल मिल, मिल चुका हो, मुझे लेना देना नहीं है। जिस डेट को सेल हुई है मैं रेवेन्यू उसी डेट को बुक करूंगा जिस डेट को सेल हुई है, ठीक है। अब मेरी बात समझना, यहां पे सेल हुई है, पैसा मुझे यहां मिल चुका है, तो बताओ मैं इनकम पिछले साल की मानूंगा या इस साल की मानूंगा? बेटा सेल कब हुई है? इस साल, इनकम इस साल की मानेंगे। पैसा कब मिला मुझे लेना देना नहीं है। सेल इस डेट को किया, पैसा इस डेट को मिलने वाला है आपको, अगले साल मिलने वाला है, तो आप मुझे बताओ क्लास कब की सेल दिखाओगे, पिछले साल की या इस साल की? ध्यान रखना, पैसा अगर अगले साल मिलने वाला है, मुझे पैसे से क्या मतलब है, सेल कब हुई है इस करंट ईयर में, तो मैं इस करंट ईयर की इनकम को दिखाऊंगा इसके अंदर। ओके, आई होप क्लास ये आपको समझ आ गया होगा कि रेवेन्यू आपको कब बुक करना है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है क्लास, बहुत important concept, that is matching concept. समझना ध्यान से। मैचिंग कॉन्सेप्ट कहता है कि आपके रेवेन्यू को मैच करना है आपके एक्सपेंसेस से। अगर खर्चा 12 महीने का ले रहे हो तो कमाई भी 12 महीने का लो। जिस पीरियड की रेवेन्यू को कैलकुलेट कर रहे हो, कमाई जिस पीरियड की ले रहे हो, खर्चा भी उसी पीरियड का ही कैलकुलेट करो। That is called matching concept. Simple सी बात मैं बताऊं आपको, अगर मान लो मैंने मकान मालिक को किराया दे दिया है 10 महीने का, ठीक है, मान लो मेरा एक महीने का रेंट है 10,000, तो मकान मालिक को मैंने 10 महीने का रेंट दे दिया, दैट इज कॉल्ड 1 लाख, ठीक है। और मेरी सेल जो हुई है वो हुई है 2 लाख की, सेल है 12 महीने की और जो खर्चा है तो 10 महीने का है। तो क्या मैं 2 लाख से 1 लाख घटा के ये बोलूं सबसे कि मुझे 1 लाख का प्रॉफिट हुआ है? क्या ये बोलना सही होगा कि मुझे 1 लाख का प्रॉफिट हुआ है? बताओ क्लास सब लोग कमेंट में, क्या ये बोलना ठीक है कि मुझे 1 लाख का प्रॉफिट हुआ है? नहीं, ये तो गलत है।
तो सर क्यों? क्योंकि देखो कमाई तुम बारह महीने ले रहे हो, खर्चा तुम सिर्फ दस महीने ले रहे हो, तो नहीं, तो तुम खर्चा एक बीस मानो और फिर मानो कितना है क्लास अस्सी हज़ार का प्रॉफिट है। सर एक बीस क्यों मान ले खर्चा, हमने तो खर्चा सिर्फ एक लाख का ही किया, सॉरी दस महीने का ही किया है। बेटा दो महीने का आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस हो जाएगा, आउटस्टैंडिंग रेंट हो जाएगा, और आउटस्टैंडिंग रेंट आपका लाइबिलिटी है। मतलब आपका खर्चा हुआ हो ना हुआ हो, कमाई मिली हो चाहे ना मिली हो, भैया कमाई बारह महीने के ले रहे हो तो खर्चे भी बारह महीने का लो, अदरवाइज दस दस महीने का लो, तभी असली प्रॉफिट कैलकुलेट कर, तभी असली प्रॉफिट आएगा। इसे कहते हैं क्लास मैचिंग कॉन्सेप्ट। अगर आपने पंद्रह महीने का रेंट दे दिया होता तो आप क्या करते? रेंट अगर आपने पंद्रह महीने का दे दिया तो क्या करते हम? तो हम पांच महीने का, सॉरी तीन महीने का माइनस कर देते, पर लेते हम बारह महीने का ही। तो मैचिंग कॉन्सेप्ट कहता है रेवेन्यू और एक्सपेंस का मैच होना चाहिए। रेवेन्यू को एक्सपेंस के साथ, एक्सपेंस को रेवेन्यू के साथ मैच कर चलो। जितने पीरियड का रेवेन्यू ले रहे हो आप उतने ही पीरियड का एक्सपेंस भी लो। देखो वेरीफाइबल बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। क्या देखो आप जो भी चीज लिख रहे हो ना बुक्स ऑफ अकाउंट्स में, खाते में जो भी चीज लिख रहे हो उसको वेरीफाई करके लिखो। लाइक सेल बीस लाख का, कैसे पता चला सेल बीस लाख का हो गया? सेल बीस लाख का आपने बुक कर दिया, कैसे? भाई सेल की इनवॉइस देखो, सेल का कैश मेमो देखो, बिल देखो, बिल देख के रिकॉर्ड करो। ऐसा नहीं कुछ भी भाई सेल्स मैनेजर, आप अकाउंटेंट हो, आप गए सेल मैनेजर से पूछा भाई सेल कितनी हुई है, वो कहता है जी बीस लाख, और आपने बीस लाख लिख दिया। नहीं, आप बोलो भाई बिल दिखाओ, परचेस कितने का, पांच लाख का, परचेस का बिल दिखाओ। बिल इनवॉइस देखकर, प्रूफ देखकर रिकॉर्ड करोगे, हर चीज का एविडेंस देखकर रिकॉर्ड करोगे, ऐसे आंख बंद करके कुछ भी रिकॉर्ड नहीं कर लोगे। तो ये थे क्लास सारे के सारे कॉन्सेप्ट। आई होप आप सारे के सारे कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से लर्न करोगे। अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट क्लास लीगली आपको फॉलो करना जरूरी है। कन्वेंशंस यानी परंपरा, अकाउंटिंग में इन परंपरा को फॉलो किया जाता है। तीन कन्वेंशन है क्लास में आपको बताऊंगा। सबसे पहला है कन्वेंशन ऑफ फुल डिस्क्लोजर। बहुत ही सिंपल है क्लास, ये परंपरा है कि आपको सारी चीजें दिखानी है। कंटिंजेंट लायबिलिटी है तो फुट नोट्स में दिखाना है, बट आपको दिखाना सारी चीजें, छुपाना कुछ भी नहीं है आपने। अगर आप कुछ भी छुपाते हो तो यार ये प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, शेयर होल्डर्स को कुछ भी छुपाना नहीं है, सारी चीजें आप क्लास उनको बताओगे, सारी चीजें अच्छे से डिस्क्लोज करोगे, कुछ भी छुपाने का नहीं है, जो भी चीज है वो सबके सब आप उसको दिखा दो। फुल डिस्क्लोजर अपने बुक्स में आपको दिखाना है, अलग अलग नोट्स टू अकाउंट्स होते हैं उसके अंदर आपने सारी चीजें दिखानी है। फुल डिस्क्लोज, सब कुछ डिस्क्लोज करना है, छुपाना कुछ नहीं है, ठीक है। वो सारी चीजें दिखानी है आपको जो चीजें क्लास कहीं ना कहीं शेयर होल्डर्स को पता होना चाहिए, छुपाना कुछ नहीं है, ठीक है। Next is very important class, यहां टाइम लगेगा पांच मिनट, ध्यान सुनना। मटेरियलिटी, सर मटेरियलिटी की डेफिनेशन क्या है, क्या चीज मटेरियल है? अगर मैं पचास करोड़ रुपए कमाता हूं साल का तो मेरे लिए एक लाख रुपए इमटेरियल है। क्या है पचास करोड़ सामने एक लाख रुपए, जाने दो चलो। लेकिन अगर मैं साल का दो लाख कमाता हूं और तो मेरे लिए जो एक लाख है वो इंपॉर्टेंट है, वो मटेरियल है। तो ये तो सर कहना बड़ा मुश्किल हो जाएगा क्या चीज मटेरियल है क्या चीज इमटेरियल है, क्योंकि एक इंसान के लिए कोई चीज मटेरियल हो जाएगी, एक इंसान के लिए कोई चीज इमटेरियल हो जाएगी। लेकिन ये प्रिंसिपल कहता है आप उन्हीं चीज को रिकॉर्ड करो जो मटेरियल है, यानी कि इमटेरियल चीजों को रिकॉर्ड मत करो। सर मटेरियल का मतलब क्या है, हम किसको रिकॉर्ड करेंगे किसको नहीं रिकॉर्ड करेंगे? बेटा सुनो, ऐसी कोई चीज जिसको छुपाने से, ऐसी कोई चीज जिसको छुपाने से आपका डिसीजन बदल जाएगा, तो यानी कि वो चीज क्या है क्लास, मटेरियल है। आप गाड़ी लेने आए मेरे शोरूम में, उसका इंजन खराब है, मैंने छुपा दिया आपसे, मतलब गाड़ी मस्त है, तो आप खरीदोगे ना, आप खरीद लोगे। लेकिन अगर मैं बोल दूं कि यार सर इसके इंजन में प्रॉब्लम है, इसके इंजन खराब है, तो अगर मैं ये चीज बता रहा हूं आपको तो आपका डिसीजन बदल जा रहा है, और ये चीज छुपा रहा हूं आपको तो आपका डिसीजन चेंज हो जा रहा है, है कि नहीं? तो उस चीज को मतलब ये चीज मटेरियल है, ये चीज जरूरी है। अच्छा इमटेरियल कैसे होगा? साइड मिरर में थोड़ा स्क्रैच है, मैं बोल दूंगा भाई साहब साइड मिरर में थोड़ा स्क्रैच है साइड में, आप बोलो कोई बात नहीं चलेगा। तो मतलब मैं बता रहा हूँ चाहे छुपाऊं आपको फर्क नहीं पड़ता, आप गाड़ी तब भी लोगे। इसीलिए कहता हूं क्लास, जो हाइड करने से या बताने से अगर आपका डिसीजन बदल जाए तो समझ जाना यार बड़ा डिसीजन है, ये बड़ी बात है, समझ रहे हो बात को? तो दैट इज कॉल्ड मटेरियल। और इमटेरियल जो है वो छोटी मोटी चीजें हैं यार, इमटेरियल है, उसको बताना ना बताना कोई फर्क नहीं पड़ता। तो शेयर होल्डर्स को वो चीज बताओ जो मटेरियल है। आपके यहाँ कोई भिखारी पैसे मांगना है, आपने पांच रुपए दे दिए, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट में लिखने की जरूरत नहीं है, ये बताओगे नहीं बताओगे शेयर होल्डर्स को फर्क नहीं पड़ेगा। पर आपकी कंपनी में गबन हुआ सौ करोड़ का, आपने ये चीज छुपा ली, तो भैया शेयर होल्डर्स का डिसीजन चेंज हो जाएगा, वो आप कंपनी से निकल के चले जाएंगे बाहर, शेयर बेच देंगे वो, तो वो मटेरियल है। तो मटेरियलिटी कॉन्सेप्ट कहता है आप उन सारी चीजों को रिकॉर्ड करोगे जो मटेरियल है और उन सारी चीजों को इग्नोर करोगे जो immaterial. Okay, at last class conservatism, या इसे कहते हैं प्रूडेंस। बहुत ध्यान समझना, तो आपने जरूर पढ़ा होगा कभी ना कभी लाइफ में, आगे भी काम आएगा आपको। प्रूडेंस कहता है फ्यूचर में होने वाले लॉस के लिए आप आज ही प्रोविजन बना लो। सर प्रोविजन क्या होता है? मैंने करंट लायबिलिटी में बता रखा है प्रोविजन क्या होता है। अगर फ्यूचर में कोई लॉस हो रहा है आपको और आप उसके लिए पहले से रेडी रहना चाहते हो तो आप प्रोविजन बनाते हो। अगर फ्यूचर में लग रहा है कोई लॉस हो सकता है तो पहले से आप तैयार रहते हो पैसे जोड़ के, like provision for bad and doubtful debt. मुझे लग रहा है कल को कोई पैसा लेके भाग जाएगा तो मैं पहले से पैसे जोड़ के रखूंगा। मुझे पता है कल को रेड पड़ेगी, पुलिस वाला आएगा, मैं गलत काम कर रहा हूँ, तो पहले से पैसे जोड़ के रखूंगा। इलीगल नहीं, कुछ ऐसे कानून का उल्लंघन कुछ किया उस टाइप से, कोई बड़ा इलीगल नहीं, वो तो फिर इलीगल ही हो जाएगा। तो अगर आप फ्यूचर में आपको लग रहा है कोई भी नुकसान हो सकता है, फ्यूचर में कोई भी रिस्क है, कोई भी नुकसान फ्यूचर में हो सकता है, तो आप उसके लिए पहले से पैसे जोड़ के चल रहे हो, पहले से प्रोविजन बना रहे हो, उसे बोलते हैं क्लास प्रोविजन। तो इन फ्यूचर कोई भी नुकसान अगर आपको लग रहा है होने वाला है तो आप पहले से प्रोविजन बना लो, इसे कहते हैं प्रूडेंस। अच्छा सर, अगर फ्यूचर में कोई फायदा होने वाला है तो कल को मुझे फायदा होने वाला है, क्लास इग्नोर करो, फायदा होने वाला है इग्नोर करो तब तक जब तक कि फायदा होके तुम्हारे जेब में पैसा ना आ जाए, तो इसे बोलते हैं क्लास कंजर्वेटिज्म। सीधी सीधी बात बताऊं, टू द पॉइंट, फ्यूचर में होने वाले लॉस के लिए प्रोविजन बना लो, पहले से रेडी रहो पैसे जोड़ के, फ्यूचर में होने वाले फायदे को इग्नोर करो, भूल जाओ, सिंपल सी बात है। अगर आपको फ्यूचर में कोई फायदा होने वाला है तो उसे भूल जाओ, सोचो कि तब हम रिकॉर्ड करेंगे, लिखेंगे जब अल्टीमेटली पैसा हमारी जेब में आएगा तब हम रिकॉर्ड करेंगे। लेकिन फ्यूचर में कोई फायदा होने वाला है भूल जाओ उसको तब तक जब तक कि फायदा हो ना जाए। That is called prudence, prudence class convention. तो कन्वेंशन तीन आपने पढ़ लिया, पहला है क्लास प्रूडेंस, दूसरा है मटेरियलिटी और तीसरा full disclosure. Full disclosure, materiality, ठीक है, और क्या है प्रूडेंस यानी कंजर्वेटिज्म। और क्लास तीन फंडामेंटल अजम्पशन क्या बताया था, सी ए जी क्या, कंसिस्टेंस, एक्रूअल और गोइंग कंसर्न। तो आई होप क्लास मैंने इस छोटी सी वीडियो के अंदर क्लास आपको सारे कॉन्सेप्ट करा दिए, सारे Conventions करा दिए, फंडामेंटल अजम्पशन करा दिए।
वीडियो को लाइक करें क्लास, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दो, सारे दोस्तों में शेयर कर दो क्लास। आगे अगले टॉपिक नेक्स्ट क्लास में हम लोग नए टॉपिक को पढ़ेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।